हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। और आज हम बात करेंगे Rario जो D3 के गेम ला रहा है उनके पॉइंट सिस्टम के बारे में, कैसे आप ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो, कौन से कार्ड्स लगेंगे आपको और उसके साथ साथ आप पॉइंट्स कैसे कमा सकते हो। अभी काफ़ी सिंपल बात है, खाली आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। ब्लैक और गोल्ड कार्ड्स का ज़्यादा वैल्यू होने वाला है, तो अगले पैक ड्रॉप्स में वो ज़रूर खरीदिएगा। नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में। एंड उसके अलावा लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ करिए। अब मैं एक्सप्लेन करूँगा आपको पूरा सिस्टम। पहली चीज़, आप कौन से कार्ड्स के साथ ये कॉन्टेस्ट खेल सकते हो। ये कॉन्टेस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कुछ भी इसमें एंट्री फ़ी वगैरह नहीं भरना होता है। बस आपके पास अगर कार्ड है आप कॉन्टेस्ट खेल सकते हो। एंड अगर आप कॉन्टेस्ट नहीं भी जीते तो भी काफ़ी बेनिफिट्स है, क्योंकि पहली चीज़ कार्ड तो आपके साथ ही रहेगा, उसके साथ साथ कार्ड की वैल्यू भी खुद अप्रिशिएट हो जाएगी। कैसे वो समझाऊंगा आगे, बट पहली चीज़ कौन से कार्ड्स के साथ आप ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपके पास तीन ब्रॉन्ज कार्ड्स हैं तो आप पहला कॉन्टेस्ट टाइप ज्वाइन कर सकते हो। उसके लिए आपको लगेंगे सिर्फ वही तीन टाइप के कार्ड एंड सब आएंगे भी वही तीन टाइप ऑफ कार्ड्स के साथ। ऐसा नहीं कि कोई गोल्ड या ब्लैक कार्ड लेकर आ जाएगा। तो यह है पहला टाइप का कॉन्टेस्ट जिसमें सारे ब्रॉन्ज कार्ड्स है, इसके हम कहते हैं स्टार्टर कॉन्टेस्ट। अब दूसरा है एक्सपर्ट कॉन्टेस्ट। इस कॉन्टेस्ट में आपको लगेगा एक मिनिमम सिल्वर कार्ड। अगर आपके पास एक सिल्वर कार्ड है तो आप ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपके पास एक गोल्ड है तो आप गोल्ड भी लगा सकते हो इस कॉन्टेस्ट में, बट मैक्सिमम एक ही गोल्ड लग सकता है इस कॉन्टेस्ट में। तो मिनिमम एक सिल्वर, उसके अलावा अगर गोल्ड है तो आप गोल्ड लगा ही सकते हो, या तो आप चाहते हो तो सिल्वर भी लगा सकते हो तीनों, चाहो तो एक सिल्वर एक गोल्ड एक ब्रॉन्ज भी लगा सकते हो। तो अलग अलग कॉम्बिनेशंस के साथ लोग आएंगे। बस एक ही मिनिमम क्राइटेरिया है कि एक सिल्वर तो आपके पास होना ही चाहिए एंड फिर आप हो सकते हैं एलीट एक्सपर्ट कॉन्टेस्ट के पास। अब थर्ड है हमारा एलीट कॉन्टेस्ट। इस एलीट कॉन्टेस्ट में वापस आपको लगेगा एक ब्लैक कार्ड, एक गोल्ड कार्ड और एक सिल्वर कार्ड। ये है मिनिमम आपकी रिक्वायरमेंट कि आपको लगेंगे ये तीन टाइप के कार्ड। अगर आपके पास ब्रॉन्ज हो तो नहीं हो पाएगा, अगर आपके पास एक दो गोल्ड हो बट एक ब्लैक हो तो भी नहीं हो पाएगा। आपको लगेगा एक ब्लैक, एक गोल्ड और एक सिल्वर, सिंपल एज that, और आप ज्वाइन कर सकते हो कॉन्टेस्ट। तो ये हो गई पहली बात। उसके अलावा आते हैं हम अगले अगले द्वार पर जो है पॉइंट सिस्टम। अब ये पॉइंट सिस्टम कैसे चलेगा? ये जो पॉइंट सिस्टम है D3 का, वो ड्रीम इलेवन के पॉइंट सिस्टम से काफ़ी सिमिलर है। इसके लिए मतलब जैसे आपका एक रन एक रन पे आपको एक पॉइंट मिलता है, एक कैच पे आपको आठ पॉइंट मिलते हैं, प्लेयर स्टार्टिंग इलेवन में हो तो आपको मिल जाते हैं चार पॉइंट, टू एक्स मिलते हैं कैप्टन के, वो सब काफ़ी सिमिलर है। तीन कैच अगर ले लिए तो आठ प्लस बोनस पॉइंट्स हो। Very straight forward, not too much, कुछ सोचने वाली बात नहीं है। तो ये हो गए आपके बेस पॉइंट्स। अभी इसके अलावा आगे ये कैसे चलेगा, उसके अलावा आपको होते हैं दो अलग टाइप के पॉइंट्स, एक्सपी बूस्ट और कैटेगरी बूस्ट।
अब आपके कार्ड का एक्सपी कैसे बढ़ता है? जैसे आप ये कार्ड को एक कॉन्टेस्ट में यूज़ करोगे, कार्ड का एक्सपी बढ़ेगा दो परसेंट से। और ये हर टाइप के कार्ड के लिए, चाहे आपके पास ब्रॉन्ज हो, सिल्वर हो, जैसे आप कोई कार्ड अपने कॉन्टेस्ट में लगाओगे टू परसेंट से कार्ड का इंक्रीज हो जाएगा एक्सपी। एंड इसके लिए एक अब जो मैं एडवांटेजेस की बात कर रहा था ब्लैक और गोल्ड कार्ड्स की, वो क्या है? क्योंकि सोना तो सोना ही है, तो कुछ तो एडवांटेज होगा ना उसका। ये है कि अगर मैं दो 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 परसेंट से एक्सपी बढ़ाता जाऊंगा, बट अगर मेरे पास ब्रॉन्ज कार्ड है तो जैसे ही मेरे दस मैच हो गए, टू इंटू टेन मेरा बीस टका वहाँ पे हो गया, अब वो ट्वेंटी परसेंट के ऊपर जाएगा नहीं। बट अगर मेरे पास सिल्वर है तो वो थर्टी परसेंट तक जाएगा, अगर मेरे पास गोल्ड है तो फोर्टी फाइव परसेंट तक, और अगर मेरे पास ब्लैक कार्ड है तो साठ परसेंट तक। तो ये है पहला एडवांटेज ये बड़े कार्ड्स का। एंड ये आपको कैसे फ़ायदा देगा? दो टाइप से फ़ायदा देगा। अगर अभी आप मार्केट प्लेस में जाओगे तो आप तो चाहोगे कि आप सबसे हाई एक्सपी वाला कार्ड खरीदो, करेक्ट? मतलब आपके कार्ड की वैल्यू वहाँ पे बढ़ जाएगी जब उस जब आप उस कार्ड को बेचने जाओगे। दूसरा क्या फ़ायदा होगा कि ये जो टोटल पॉइंट्स बनेंगे एक प्लेयर के उस गेम में, वो जैसे एक्सपी ज़्यादा होगा वैसे उसके पॉइंट्स भी ज़्यादा होंगे। वो मैं जैसे एंड तक आऊँगा आप समझ जाओगे वो पार्ट भी। तो ये हुई पहली बात। दूसरी बात यह है कि एक कैटेगरी बूस्ट मिलता है इन प्लेयर्स को जब आप इन प्लेयर्स को कॉन्टेस्ट में लगाते हो। अब ये जो कैटेगरी बूस्ट है वापस डिफर करेगा फ्रॉम टीयर टू टीयर। कैसे होगा? अगर आपके पास ब्रॉन्ज कार्ड है तो कैटेगरी बूस्ट आपको मिलेगा टेन का, सिल्वर है तो ट्वेंटी, गोल्ड है तो थर्टी और ब्लैक है तो फिफ्टी। तो ये है सिंपल सा फ़र्क कि जैसे आपका टीयर बढ़े, जैसे आपका टीयर हायर है कार्ड का, वैसे आपके जो ये जो बूस्ट है वो बढ़ेंगे। बट ये सब का फ़ायदा क्या है? टोटली ये प्लेयर का पॉइंट्स कैसे कैलकुलेट होगा? ये होता है एक सिस्टम। अब इस सिस्टम में क्या होगा, पहले होंगे आपके बेस पॉइंट्स कैलकुलेट। समझो आपके पास ऑन्ड्रे रसल का ब्रॉन्ज कार्ड है, वो ब्रॉन्ज कार्ड को मिले जो हमारे जो पॉइंट सिस्टम है उससे जो बेस पॉइंट्स है सौ पॉइंट्स उसको मिल गए, बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग सब मिला के। अब पॉइंट सिस्टम ये कैसे कैलकुलेट करेगा, पहले होंगे आपके बेस पॉइंट्स जो उन्होंने एक्चुअल गेम में कमाए, प्लस ब्रैकेट खुलेगा, होंगे base points into percent of XP. तो समझो आपने ये कार्ड को पहले एक ही बार यूज़ किया और मैंने क्या किया कहा था आपको कि टू टू परसेंट से ये कार्ड का एक्सपी बढ़ता जाएगा। तो बेस पॉइंट्स पहले हंड्रेड प्लस, फिर ब्रैकेट खोलोगे, बेस पॉइंट्स जो वो गेम के हैं वो कितने हैं, वापस जैसे मैंने कहा हंड्रेड, हंड्रेड इंटू टू परसेंट, क्योंकि आपने एक मैच में पहले यूज़ किया तो वो टू परसेंट एक्सपी आपके पास ऑलरेडी है, तो हंड्रेड इंटू टू परसेंट कितना हो गया two, so hundred plus two. And मैंने जैसे आपको कहा कि आपका कौन सा कार्ड है, ब्रॉन्ज कार्ड है, तो कैटेगरी बूस्ट आपको मिलेगी दस की, जैसे मैंने पहले मेंशन किया। तो hundred plus two plus ten, एक सौ बारह पॉइंट्स मिले आपको ब्रॉन्ज कार्ड के थ्रू ऑन्ड्रे रसेल के उस मैच में जहां उन्होंने सौ पॉइंट्स कमाए। अब जैसे वो कार्ड का एक्सपी बढ़ेगा पॉइंट्स भी बढ़ेंगे, क्योंकि समझो आपने उसको तीन मैच में यूज़ कर लिया तो इस, उसका एक्सपी हो जाएगा छः परसेंट, अगर दस मैच में यूज़ कर लिया तो हो जाएगा दस बीस परसेंट। तो ये हो गई पहली बात। कैटेगरी बूस्ट तो सेम ही रहेगा हर मैच के बाद, क्योंकि वो जो कार्ड का टीयर है वो नहीं बदलेगा। बट फ़र्क कहाँ आएगा, जब भी आपके पास यही कार्ड होगा गोल्ड में, कैसे अगर आपने यूज़ किया हो उसको एक मैच में तो भी वहाँ टू ही परसेंट रहेगा। तो आप सोच रहे हो कि फ़र्क क्या होगा, फ़र्क ये होगा वो कैटेगरी बूस्ट का, क्योंकि वहाँ पे हो जाएगा वो प्लस थर्टी। और दूसरा क्या फ़र्क होगा, जैसे मैंने कहा कि ब्रॉन्ज में जैसे उनका एक्सपी ट्वेंटी परसेंट हो गया उसके ऊपर नहीं बढ़ेगा, बट गोल्ड में ऐसा नहीं है। जैसे मैंने कहा गोल्ड में उनका एक्सपी ट्वेंटी परसेंट के ऊपर भी जा सकता है, सिल्वर में थर्टी तक जा सकता है, बट गोल्ड में थर्टी के ऊपर भी जा सकता है और ब्लैक में उससे भी ऊपर। तो ये है मेन फ़र्क। एंड जैसे अभी हम अज्यूम करते हैं कि वहीं पे उनका जो एक्सपी है यहाँ पे टू परसेंट ही है, तो वापस hundred plus hundred into two percent हो जाएगा एक सौ दो। बट यहाँ पे आपका वो कैटेगरी बूस्ट काम आएगा जो तीस का, जो ब्रॉन्ज में है सिर्फ दस बट गोल्ड में है थर्टी का, तो वहाँ पे टोटल पॉइंट्स हो जाएंगे हंड्रेड एंड थर्टी टू। मतलब अगर मेरे पास ब्रॉन्ज कार्ड है एंड आपके पास गोल्ड कार्ड है, बट रसल ने तो उतना ही अच्छा खेला, चाहे आपके पास कोई भी टाइप ऑफ टीयर हो, बट फ़र्क कहाँ आएगा, क्योंकि आपके पास गोल्ड कार्ड है आपको वो बूस्टर ज़्यादा मिलेगा। तो बस यही है फ़र्क। और ये है एक सिंपल सा एक्सप्लेनेशन मेरे तरफ से कि जिससे आप ये समझ पाओ कि ये पॉइंट सिस्टम कैसे चलेगा। और उसके अलावा मैं और भी कंटेंट बनाने की कोशिश करूँगा जहाँ पे मैं आपको ये चीज़ें समझा पाऊँ और आप और इन डेप्थ समझ पाओ कि आप कैसे और पॉइंट्स कमा सकते हो। ये है मेरी अंडरस्टैंडिंग इस पूरी टॉपिक की। हो सकता है मैं कि मेरा कुछ ऊंच नीच हुआ हो इस बात में, बट जहाँ तक मैं समझ पाया मैंने आपको पूरी तरीके से समझा दिया। आपको कोई भी सवाल हो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like, comment, share and subscribe, and thank you for tuning in once again.